वही है भी पी एच देखे आप यहां पर एक SMB 1360 करके आइसी लगी हुई है जो कि आपकी चार्जिंग आइसी है उसमें जा रहा है प्लाद इसके साथ में फ्यूल गॉज आइसी है तो आप देख रहेंगे कि बैट्टरी आपकी देखो यह जो सिंबोल है ना मैं आपको यहा पहले तो पहला नंबर वॉन पहले पर हम जाएंगे यह फ्यूल में हा में फ्यूल गॉज फ्यूल गॉज इंनबर और तीसरा यह जूसे 32 अचेक्यटाण संबलम में लोग जो गलती करते हैं Google ङCause कि वह खाली इतना कि लेट अर्व बेट्ट करोगे तुमको देखे यहां पर भी जा रहा है यहा पर भी जा घ्जा रहा है यहां से आ रहा है अगक्त द्रॉडब कर कर दिखाऊं तो यह वाला जो रजिस्टर में पाना चीर्ण करता हूँ को 2 फopia बैडिबिसा तीक है या रिजिस्टर एडिर को और यह जो बबय जा रहा था आपका आप का कि यह dead set था और ना इसमें evensy का fault था ना इसमें sorting थी ना हाप sorting थी फिर भी यह dead था तो क्यों क्या वज़ए हो सकती है क्या नहीं हो सकती है सारी चीज मैंने आपको यहांपर बताई और इस बार मैंने कोसिस किया कि इस बार आपको मैंने यहां पर डियाग्राम के साथ में सारी चीज आपको यहां पर बताई देखें यह हमारा फॉन कंप्लीट डिरूप से ओन हो गया है लेखें टच भी यहां पर वर्किंग में कियारे बाइए एक बार मेरे साथ बोलो इंडिया का सबसे नमर वान इस एक तेक्ट अनुद्ध आपका चैनल मैं हूं देवर्त नंगरवाल और यहां मेरे पास में एक राइरमी का वाय-वन जैसे क्या आप देख रहे हैं आप अच्छा दोस्तों इसमें क्या प्रोब्लम हैं यह मुबाइल डेड कंडिशन में है और इस मुबाइल को हम पूरा चेक करेंगे स्टेप तु स्टेप किस सरे से डेड फोन को बनाया जा सकता है और क्या उसमें क्या-क्या फॉल्ट आ सकते हैं तो बिसीकली आप जैसे की देख लिए मैंने इसकी बैटरी निकाल के रख कुई इसका निकाल के रखा हुआ है यह इसका आपके तो यह इसका चार्जिंग करेंटर है यह इसका टच का जो करेंटर है उन्होंने यहां पर देकर रखा हुआ नीचा बॉटम आपके सब पीसीवी में आपर देकर रखा हुआ है यह इसका यहां पर आपको बीटुबी केबल सबसे पहले हम इसके बैटरी चार्जर देखने का जएक बिलिए pra इन से, विलता पैकल्टलू तो इन को कि बिला जो आ आप का इसाफे ओ आपलाए वोगज देखने का है वो डिकेट को और देखने को मिलता है और यहां पर इस पन neither करका हुआ है मैं तो यह कहना चाहता हूँ कि अगर आपके बाद डैट फोन आता है तो आप बैटी के चार्ज भी ना देखें आप उसको पहले एक कम्प्यूटर के साथ कनेक्ट करें देखें हो देखें कि वह पूर्ट बना रहा है कि बना रहा है कि किसी भी मोगाल को खुलन सब्सक्दाइ में आप जितना समय लगाएंगे उतना आप जल्दी में आप देखनाइ में लगा लाइगे और अगर पूर्ट बन जाता है तो उसको आप कि अगर पूर्ट बन जाता है तो झाब सबसे पहले उसका सवाट वे कीजिए उसको फैस करना थो भी अगर वो फ्लैस होता है, तो ठीक है, अगर कोई यह जैसे read info भी कर सकते हैं, अगर read info होता है, तो ठीक है, अगर read info नहीं होता है, तो इसका मतलब यह हो सकता है कि उधर उसमें कोई error हो, कुछ EMC से related जो problem हो, तो इसका मतलब उसमें EMC से related भी आप काम कर सकते हैं, तो यह सारी यहां पर ज्यादा बात ना करता हुए मैं सीधे यहां पर आपको देखाता हूँ तो यहां पर सबसे पहले मैं बोल्टेज चेक कर रहा हूं उसके बाद में कुछ रीडिंग चेक करेंगे और यहां पर हम सर्कुट डाइगरम यह वीडियो पूरा देख लेगा क्योंकि इसमे आपको डियाइट डिया मोइल हम जुट देखें हूंगे आपने कि किसी ने सीधे आई सी उठाई बना दिया किसी बीबड की लाइन को बता दिया पर आप निया कभी यह नोटिस नहीं किया होगा कि बीबड की लाइन हमें किसी थारड मुवाल में धूर्ण और यहां के मेरा यहाँ पर आप यहाँ नोटिस कर रहे हैंगे मैं तो मैं पको माइक्रोस्कूप दिखा दूंगा ए फिलाल मैं आपको माँटीमीटर मुझे दिखाना है तो देखे-मैठी शільки एहाँ पर जोसे बैटरी लगा कर रखी हैं मुझे 1 भी मैं लगा देता हो अल typically कोई मतलब न करें हाँ हाला कि अगर सॉटिंग मिलती है तो कभी कभार बैटरी हटाने पड़ी आपको वोल्टेज चेक करना बहुत ज़्यादा जोड़ी पर जाता है कि अगर आपका बूर्ड हाफ सॉट है और जिसके वज़े से बैटरी भी आपका वोल्टेज को डाउन कर सकती है यहां पर मैंने बैटरी लगा के रखी हुई है अब मैं पहले बैटरी के वोल्टेज चेक कर लेता हूं तो जैसे देखिए इसको हम 20 बोल्ट पर कर लेते हैं तो देखे 20V पे अमने इसको कर लिया है अब हम आप बैटी के वोल्टेज चेक करेंगे तो यहां पर आप जैसे कि देख रहे हैं हमें 3.9 वोल्टेज मिल रहे हैं अब यहां पर 3.9 वोल्टेज अच्छा यह भी चीज आदेखे यह फ्लेक्ट नहीं हो रहे हैं इसका मतलब यह है कि यहां पर किसी प्रकार का लिकेज तो नहीं है इस फोन में क्योंकि यह फ्लेक्ट नहीं हो रहे हैं ठीक है हो सकते थे ऐसा नहीं है कि फ्लेक्ट नहीं हो तो लिकेज माना जा सकता है तो अब क्योंकि बैटरी के बोल्टेस सही है और आपको तो पता होगा अगर आप मुबाय रेपेरिंग के मैं और रेडी अकाम कर रहे हैं और टेखनी से यह आप सीखा है यह आप सीखना चाहते हैं तो सारी चीजें अगर नहीं पता तो आप फिर क्लास जोइन कर सते हैं बड़ यहां पर बताना चाहता हूं कि यहां पर यह है आपका पावर की कनेक्टर देखिए इसको समझाने के लिए बहुत अच्छे से मैं इसको डीपली में भी ले जाके समझा सकता हूं और मैं आज कि लांट Farm करहना है कि भी बिबैट की लाइन आपको बताने है कि अला कि फिलाल तो हम इसको ट्रेस करेंगे और वाल इसको बनने की अड़म रहें siamo पर जब भी भी आप मॉबाल फोन में बैट्री लगाते हैं सबसे पहले जो वोल्टीज होते हैं वो आपको बैट्टर पर म देते हैं और जिससे आपकी power IC जो भी main DC to DC converter IC है वो आपकी बूट होती है और उसके बाद वो एक switching पैदा करती है जिससे आपका वो phone on होता है आपको यहाँ पर करना क्या है देखिए हैं मुझे यहाँ पर testing point दिख रहे हैं अगर testing point नहीं होते हैं तो मैं testing point यह जो connector होता है मेरे 6 pin का connector है मैं इस पर लगा कर चेक कर लेता है तो testing point पर मुझे जो मेरे power की के जो मुझे voltage मिलने चाहिए वो मुझे minimum मिलने चाहिए 1.2 जो 2.8 टक भी जा सकते हैं क्योंकि Android में जनरली 1.7 1.8 voltage आते हैं Samsung में इसको 1.2 1.4 का भी 1.6 भी देखा गया है और नॉर्मली 3G फोनों में यहां 4.2 वोल्टेज भी आपको देखने को मिल जाते हैं तो हम यहां पर वोल्टेज चेक करेंगे तो आप जसकी देख रहा है कि 1.8 वोल्टेज यहां पर हमें मिल ला है आप देखिए कि आप यहां पर आपको 1.8 वोल्टेज देखने को मिल ला है और यहां पर देखिए यहां पर हमको कोई वोल्टेज देखने को मिल ला है और य यह पर आपको वोल्टेज देखने को मिलते हैं, तो यहां पर जनली आपको वोल्टेज देखने को मिलते हैं, तो यहां पर जनली आपको वोल्टेज देखने को मिलते हैं, तो यहां पर जनली आपको वोल्टेज देखने को मिलते हैं, तो यहां पर जनली आपको वोल्टेज आई चेक करेंगे तो अब हम इसकी रइडिंग चेक करने वाले हैं तो मैं इसकी रडिंग चेक करने के लिए इसको ऑचाल दिया में नय किया जो continuing इसको बटी को आफ है अब हम इस इसीव पेयर को निकाल देंगे का मैं कि हमारे पात कर नस कि बाकर हम करेक्टरом में तो देखें, मैं सबसे पहले यहांपर लगा रहा रहा हूं। प्रप्लम कर्केल, और इसकी जान सकते हैं, यहांपर उक्राइप करें, पैलिक। हम चेक कर लेते हैं reverse करने में क्या होता है black वाले portion को आपको ग्राउंड पर लगाना होता है और red वाले को आपको testing point पर लगाना होता है तो आप जैसे कि देख रहे हैं कि मैं यहाँ पर कर रहा हूं और यहाँ पर कोई भी reading नहीं आ रही है यह बाल में आपको ground दिखा देता हूं यह रेकिए यह रेकिए यह ग्राउंड है तो यहाँ पर लगाने पर कोई भी reading नहीं आ रही है और यहाँ लगाने पर आपको सही reading देखने को मिल रही है अब इसके देखे, डेड मुवाइल में हमको जो जो बीबैट की रीडिंग है वो तो चेक करना ही पड़ती है, साथ में BSI और BTIM की रीडिंग भी चेक करना हमारे लिए बहुत इंपोर्टेंट होता है, क्योंकि इसका भी बहुत बढ़ा रोल होता है मुबाइल फोन में, तो अगर हम य BSI आ रहा है पर मुझे BTIM की रीडिंग नहीं आ रही है आप जैसे कि यहां पर नोटिस करो तो मुझे BTIM की रीडिंग यहां पर नहीं देखने को मिल लई है देखे, मैं फिर से दिखाना चाहता हूं यहां पर मुझे BSI यहां पर मुझे इस प्रोब्लम को एक बढ़ मैं पर से चालू करना चाहता हूं तो यह MULTiMETER का प्रोब्लम है जनले बैटरी कभी वज़े से प्रोब्लम आता मुल्टिमीटर के देखे अब यह प्रोब्लम बिल्कुल सही हो गया अच्छा यह बार बार आ रहा है कि MULTiMETER का प्रोब्लम है देखे जैसे कि मैंने कहा था ओके लोगडाउन में मल्टiMETER यूज ही नहीं हो अच्छा दोस्तों मैं क्या करूं मल्टiMETER भी इसको भी अटेक आ रहे है तो यहां पर आप जैसे कि देख रहे हैं यहां पर इसको तो मिली रहे हैं पीएसाई की रीडिंग भी आ रही है चैसो आदमें बीटम है जो य अब इसमें हम डैड मोईल में क्या क्या चेक कर सकते हैं तो पूरा वीडो देखेगा क्योंकि यह बहुत लाजवाब वीडो होने वाला है और बहुत कुछ आप इससे सीखने वाले हो और आसा करता हो कि और कुछ नया और कुछ भरिया और बहुत अट्रेक्टिव और चोटी- मोईल लेवल को ही आगे भढ़ा देगी दूसरे लेवल पर ले जाएगी तो चलिए अब हम क्या करते हैं अब हम इसको दूसरे तरीके से चेक करते हैं देखिए मान लेते हैं कि अगर बीटेम पर भी रिडिंग आती समझेगा कि मैंने कैमरे को थुरह सा मूब किया हुआ है देखिए मान लीजे बीटेम को भी रिडिंग आती और सारी चीज सही होती फिर डैड होता तो क्या जैसे कि मैंने बोला आपको पूर्ट बनार कर देखना होता है यह देखिए केबल यहां पर लगी हुई है यह केबल मैं यूज़ करना चाहता हूँ को कि यह केबल है यह देखिए गया आप मेरे लैटाप की स्क्रीन यहां पर देख रहे होंगे हुए ठीक है और तो मैं है लैटव में है मैं लैब ट्रॉप में अपनी स्कीर को शेयर्ड कर देता हूं घुर्ट के साथ में आपको यहां पर बना के देखाता हूं आला कि आप यहां पर direct भी देख सकते हैं तकर को नि आप डेश म When you areihat Mr. device manager से पहले मैं यहां पर बता देता है क्या एक 2 TE अब चार्जर पे बीधर के का नैता है कि चार्जर लगाने पर हमारे बोल्टेज यह जो किसी भी फोन में और कि डेड वोलक बनाने के लिए कि ही आपके स्टाप देखना पड़ेगा इस qualidade पर कोई नहीं सिर्ळ आई नहीं। मैं केवल एवल चेक केवल डिस्पलिय कीवल केवल केवल चेक कर लेता ह। चोपल हैма थीजें नहीं कौती सेस ऐह में चर्जय कर लेते ह। तो यहां पडाई झागर मुझें टार्श करना है, क्याकर यहां पर charge नहीं हो रहा है, जैसे suppose देखें यह तो यह पर चार्जिर लगाया है और यह कोई भी कि बिल्क नहीं कर रहा है चाजके आपको भी पता ओंगे की में without battery लगाने पर यह MI का लोगो आके off हो चाता है, तो इसका voltage dead हो है, यह मूबाय, तो यहां पर charger लगाने पड़ एक बार यह चेक कर लेते हैं, यहां पर voltage आरहे हैं कि यहां पर voltage नहीं आरहे हैं जाने आपको पता है यह आज़कल की पावर IC के अंदर आने लगी है जैसे PMI होती है यह BQ होता है जो डीसी टू डीसी कनवर्टर भी होता है तो चलिए सबसे पहले मैं आपको यहां पर चार्जर के आपको दिखा देता हूं और यहां पर वोल्टेज आ रहे हैं कि नहीं आ रहे हैं तो देखिए मैंने यहां पर चार्जर लगाया हुआ है अब मैं आपर वोल्टेज चेक करके आपको देखा रहा हूं मैं इसको पहले वोल्ट में कर देता हूं यह देखे 20 वोल्ट में मैंने इसको कर दिया है अब यहां पर हम इसको वोल्टेज में लगा के इसको चकर करके दिखाते हैं आपको कि यहां पर कितना वोल्ट आ रहा है अगर देखे यहां पर देखे आप जैसे की देख रहे होंगे मुझे मुझे फ्लेक्ट करके आ रहे हैं तो इसको मैं एक बार फिर से बंद और चालू करके चेक कर लेता हूं कि यहां पर ठीक है कि देखें पार्च वोल्टों मुझे बड़ाबर पूरे मिली रहे हैं यहां पर यहां पर देखेंगे तो देखेंगे चार वोल्टेज मिल रहे हैं पर यह फ्लेक्ट कर रहे हैं अच्छा दोस्तों इसका भी प्रॉब्लम है अगर मैं बहुत सारे स्ट्रीन को मैं हमेसा यह भी बताता हूं कि अगर ऐसा कुछ हो रहा है तो आप यह कर सकते हैं कि आप बीबस की लाइन को ट्रिस कीजे अब बेबस की लाइन को भी ऄहिता वर रहा है तो वह आपको मिल सटी है कोई कि मैं पर निकालगे यहां पर चक देए नहीं है, यहां पर कोई भी एसा लीकेज नहीं है, हम सुरू से ही पर चेक करेंगे क्या है तौर कि यहां पर निकालगे बीटैम का आ में अगर को बना सी पहले उसके इसके फोटो के साथ में बताता हूं इसका डैग्राम है कि कौन सा कॉम्परेंट किदर लगा हुआ है तो चलिए अब आपके सामने दो चीज आपको रोड़ी है एक आपको स्क्रीन और यहां पर आपको ऐसे एक तो सबसे पर यहीए और इसके ले आउट है और इसके ले सबस्itations सब्सक्राइब यह द्यूर है अगर यहां कि बाद कर गए ऑघ्र हो समय है कि YT इसकंड लिद्वाट पर डि मोटेष्टिंग के श्चेर ही जो कि में रिडिंग है यहां पर हमें रिडिंग growers हो रही थी और मैं होल टेस्टिंग के टाइम पर ही कि यहां पर तो हमें रीडिग्मिल ले हमारा भी तो बिल्कुल ओपन था और मारा ग्राउंट है तो भी हमारा यह यहां से बन सकता है पर फिर भी हम लिए तो जैसे कि आफ यहां पर लगे हुए तो जैसे कि आप यहां पर देख रहे हैं इसमें वाटर डेमिस के निसाम तो मुझे दिखाई नहीं देते हैं तो चलिए इसको पहले ट्रेस करते हैं कि बीबैट आपका जाता किदर है अब देखी आपने खुलना ले आउट और ले आउट के बाद फिर आपको खुलना है इसका डाइग्राम यहां पर अलगी में कर सकता हूं पर उसके लिए आपको आना पड़ेगा क्लास और अच्छे से पढ़ना पड़ेगा क्योंकि वीडियो में सिर्फ चीजें आपको पूरी सारी तरीके से समझाई नहीं आ सकती हैं सामने बैट करके मेरे साब से अधुर्तों ऑनलाइन कभी भी सीखा नहीं जा सकत रहे है कि यहां पर देख यहां पर जो में अपका बैटी करेटर सबसे पहले तो मुझे यहां पर बैटी करेटर को फाइंड आउट करना होता है कि बी पी एच आपका पावर कहां से जा रहा है कि यहां लगी हुए यहां लगी है वह जो समझना बहुत ज़्यवरी होता है तो ही हम अपने पावर इसी के आउपूट को समझ सकते हैं येकि बीपीएच लाइन पावर लाइन होती है जो आपका बैटरी को डिकत ना पहुचे इसलिए आज कल के सेटों में आपने देखा होगा कि ज्चाधातर बैटरी को पर भी कोई इसके साथ यह 90.2 का मेगार्स का एक क्रिस्टल लगा हुआ है आप नोटिस कर रहे हूं कि मेरा जो मेन है नोटिस करवाने का सीन वह यह बीपी एच देखे आप यहां पर एक एक SMB 1360 करके एक लगी हुई है जो कि आपकी चार्जिंग आईसी है उसमें जा रहा है इसके साथ में फ्यूल गौज आईसी है तो आप देख रहेंगे कि बैटरी आपकी देखो यह जो सिंबोल है ना मैं आपको यहां पर यह सिंबोल दिखाता हूं कि देखेगा कि देखे इसको मैं पैंसल लेङव लेता हूं कि यह जो सिंबोल है ना यह बैटरी का सुंबॉल यह आपकी ऑना बैट्रीं है अगर मैं बात करूंगा यह आपका दीबैट हैमें इसकैँ तो यह जा रहा है प्लस इन आई यह चार्ज नहीं कर रहा है तो यह वाली इस वी फॉल्ट हो सकती है और यह वाली इस फॉल्ट हो सकती है दिसर ज्रह चेक करेंगे और उसके बाद और रहा है और यह पावर यह को निकालेंगे इसको रिबॉल यह प्लेश करेंगे और फिर हम देखेंगे कि हमारा पॉर्ट बन रहा है कि नि बन रहा है और उसके बाद हमारा फॉन सही तरीके से काम कर रहा है जो भी है तो यह सारी चीज़े स्टेप तो मैं फिर से एक बार इसको समझाना चाहता हूं थोड़ा गौड कीजिएगा तो हमें तीन चीज़ हम स्टेप nord पहले पर हम जाएंगे यह फ्यूल गोर्ज में हमें फ्यूल गौर्ज नंबर पहला फ्यूल गौर्ज सब्सक्राइistes घ्रस पूछा सुनध Nawet में समझ में नहीं आता कि कहां से च्ञाप करें कहां से शुरू करें कहां से भी फटाइब करो कि कहा जाना है कहा नहीं जाना है कि क्वोल्टेज क्वोल्टेज नहीं दे रहा न और पहले तो आप अपना पावर चेक कर लो और उसके बात फिर अपनी जो आज तो पहले तो आप अपना पावर चेक कर सकते हैं तो चलिए शुरू करते हैं और भी बैट की लाइन को धूटे हैं कि क्या वाकिया में फ्यूल गौच यहां पर चेक करना चाहिए कि नहीं चेक करना चाहिए तो उसके लिए मैं सबसे पहले अगर यहां पर मैं आपको लाइन समझाओं तो यह जो लाइन आपको दिख रही है यह वाली लाइन जो जा रही है यह आपका जा रही है बी बैट यह आपका बी बैट है ठीक है जहां पर आपको बैट्री के वोल्टे जा रहे है यह जो लाइन आपको लाइन दिख रहे है यह आपकी बी एसाई ठीक है यह BSI की लाइन होती है और यह जो बैटरी ठर्म लिखा हुआ यह आपकी बैटरी टेमप्रेचर की लाइन है यह जो लाइन है यह है बीटम यह आपकी बीटम की लाइन है ठीक है जो हमारी लिए जो हमें चेक करना है सबसे पहले यह पीबेट की लाइन नहीं धूरेंगे और आपको यहां से दिखाता हूं जूम करके दिखाता हूं इसके साथ यहां पर लगे हुए है डायोड दो कि द् Bock करते हैं कि कहां जा रही है और उसी की अभी वित्स जाता है प्र इसके बाद करेंगे कि यह जो वी टायम की लाइन है ये कहा जा रही है ठीक है तो आपको करना है यहां पर यहां पर दबा सकते हैं और और रइट क्लिक कर सकते हैं आपको ना यह सेलेट करना है ज्यादा तर जो लोग गलती करते हैं ज्यादा तर लोग जो गलती करते हैं गोगलती करते हैं कि वो खाली इतना स्रेय्ट करते हैं लिए विपैट आपको दिख रहा होगा तुम देखे यहां पर भी जा रहा है यहां पर भी जा रहा है यहां से आ रहा है यहां पर भी आपका फॉल्ट हो ज़रूरी नहीं है कि आपकी पीएफॉ लगी हुए है तो ज़रूरी नहीं है जो पीएफो और जो की नेटर का इसी होती है कि आपको फॉन को चलू तो करती नहीं है तो कलती ही लोग यही करते हैं और फिर वो सुचते हैं कि यह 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 जा रहा है आपको पूरा करना चाहिए आपको यह 10-15 भी चेक करना है यह 10-15 भी बैट कहा जा रहा है अब तुरह आपको दिमाग खुल गया होगा हो अचा वीडियो अच्छा लगे तो बिल्कुल लाइक जरू करना मेरे को लाइक चाहिए इस बात और जितने भी लोग हैं जो भी देख रहा है वो लाइक जरू कीजिए कि वीडियो को और जैसी म यहां पर इहां पर भी बैट है यहां पर भी बैट shcटर वाला यहां पर डष्पंदरा वाला हमको क्या चाहिए 10 15 वाल जरू है तो यहां से यहां से पूरा पर उसको पूरा पेजाने वाला हूं पर और देख लेते हैं और कहां जा रहा है इसके बाग कहीं नहीं जा रहा है तो देखिए दो जगे पहले आपने जैसे मैंने देखा है कि बहुत जगे जा रहा था अब आपको यहां पर देख रहा है किवल दो जगे पर जा रहा है तो अब आपको क्या करना है अब यह आई-सी दूड़ना है तो यह आपकी और यहां पर जाके इसको दूटते हैं यहां जाके इसको दूटते हैं तो देकि यह आपका बैटिकरेटर हो गया यह आपका बैटिकरेटर हो गया यह आपका बैटिकरेटर हो गया और यह वो आईसी हो गई यह वो आईसी हो गई तो बिसीकली आपको सबसे पहले यह आईसी चेक करनी पर यह मलब बिसीकली सबसे पहले हम यह आईसी चेक करेंगे और देखेंगे कि हमारा फॉल्ट बनता है क की नहीं बनता अच्छा इसमें चीज और देखने वाली बात है मैं आपको यहां पर देखाना चाहता हूं कि कि इस आइसी में ना आपको कि इसको एंट टूल करना होता है तब जाके यहां से स्क्रूल होता है राइट्ट और राइट तो आप देखें कि यहां पर बीटेंप जा रहा होगा आपका अंपका नोटेश कीजिए ठीक है और आप जैसे देख रहे हैं पर कोई सीरीज में नहीं है एक यहाँ पर हाइवल्यू रजिस्टर लगा के रखा हुआ है पैलेल रहे पर और क्योंकि बीटम उपन है तो मतलब हमारा जो फॉल्ट है वो यही आईसी का फॉल्ट हो सकता है क्योंकि उसके बाद SMB नहीं सजीटू अबрос फ़ीए इस जैसे की मैंने स्टेप टो स्टैप समझायेया आपको आशे incur the आप्स पोसे दिखाना चाटाओं किस तरी सी आपको यहां पर दिख रहा होगा अगा मैंद सब्सक्राइब करके दिखाऊं है तो बेवर सबसे पहले इस testive point से होता हुए इस register के यह वाली से पर जा रहा है देखिए आप यह नुस्कट पॉइंट है कि इसी वन है और यहां से होकर वह यहां जा रहा है और यहां से होता हुए वह c2 पर जा रहा है जो कि यहां पर जा जो फोल्ट है वह हमारा यह जिस्टर तो नहीं एक है क्या पर आपको इदर से यह दिख रहा होगा और एक पैलर में यहां पर एक रजिस्टर लगा होगा हाई वेल्यू जैसे कि आप यहां देख रहे हैं तो अब वह रजिस्टर यह है वो देख लेते हैं एक बार यहां पर देखें यह लगा है जीरो टू जीरो वन और यहां पर यहां यहां पर आप जैसे कि देख रहे होंगे यह जो रजिस्टर है यह लगा है बीवन के साथ अब इसको बीटीम की लाइन में समझाओं यह लाइन यहां से जाते हुए यह आपकी यह आपका वीट है यहां करो इसको मैं नहीं के काम पराइन हैं अगर पूरा वीडियो को पता करना है नहीं सबस्माइद करनेNotes और दोस्तों अगर आपना सब्सक्राइब ने किया तो यहां पर अब हम करते हैं बात यह तो हो गई में तो चलिए वाली आइसी पर काम करते हैं इसको निकाल कर लेते हैं नहीं हुआ तो इसको चेंज कर देंगे दूसरे मॉडल से में पास एक दूसरे फॉन पढ़े हुए र इस लगी हुए तो मैं इस आइसी को वहां से निकाल के सो चेंज कर दूँगा अब भी तो फ्लाव में इसको रिबॉल करके देखूंगा और देखूंगा कि लगाने पर सही हो जाती है कि नहीं हो जाती है ठीक है चलिए ठीक है चलिए देखते हैं आई होब कि दोस्तों पसंद आए तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर किज़ेए चलिए शुरूर कर देते हैं इस इस पर काम और दोस्तों अगर आपको आई से निकालना लागाना नहीं आती है आप बिल्कुल सिर्फ कनेक्टर चेंड करना और सिर्फ डिस्प्ले स्प्ले का चोटा मोटा काम क कर सते हैं यहाँ पर आपको हम पर्फेट तरीक हैसा इस निकालना लगाना सिखाएंगे और अगर आप हम अगर आप हम पूरा कोस्त जोइन करेंगे इम्मसी का तो हम उसमें आपको पेस्टेट आइसी और सारी चीजें आपको इम्मसी से रिलेटेट फोन अलॉकिंग इस सा को एकनी भी आईसी हा हो सबसकती है डीपी में आपको उसका हम पूरा आपको नौलेज आपको तो यह पूरे इंडिया में बात करें हमारी किसलाश was को हुजिए और आड बजे से राक के आठ बजेतर मारी क्लास पर यह और जिसमें सिफ दोने का एक ईुसमें इसमें सिफ की जाती है और उसमें आप सूचेगी कितना हम प्रैक्टिकल और कितना हम थेरी आपको देते हैं तो चलिए तो सबसे पहले हम बात करते हैं इस IC की यह देखिए इस IC पर भी अगर मैं नमबर की बात करूँ तो यहां पर आपको बीक्यू लिखा समझ में आ रहा होगा अगर मुझे आइसी पर्चेस करनी है तो मुझे BQ27426 ही पर्चेस करनी पड़ेगी और अगर इसके कंपेटिबिलिटी कोई दूस्या इसी मिल जाती है तो मैं भी लागा सता है अगर पुछ नहीं है अब इसके बागल में बैक्टीकर है उसको तखके लखना है तो दे कि उस पर ड्रकशन इस तर से लगा लेते हैं यह आपने पर यह स्टर से लागा लिए ताकि हमारे बैक्टी कर्डेटर पर हीट ना जाए या इसी निकालने के तो प्हार्परी, झाओराय को और शाहिए, जाओचिछ एतकी जज़ हो, जब शाया को अपत्रूपस काझगा हुआ हुआ है मैं भर से भी ऐाए, झाओवस काझगे हुआ झाल, पलाइए, झाला झाल, झालाही हुआ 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 है नहींमें ते-मेंट कर् आदा झाल ender गया सốc पया यस्याविजज फैव यह कश धिं Always जिस पारी नहीं पास रहन सो स्थावी लिजए लाट लाइशा लाटश। लाट लाटोसूसूसुटर का में अधिया लाटश। लाटोसूसुटर का में लाटव Uhu लग कर दो भाका यहाद सका भा ल lug औम्योंकन। लोगरी यहोंवा वाध इल्ग लोगरी सेवडे अवेश्स की किर एक IPSt्थ स्थाओ कि लगरी सजल कि भीजो अजो शूए से भीजेर श्लिँ स flu बने का देम झाल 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 तो देखिए यहां पर हमने इस इसी पर काम कर लिया है हमने यह इसी लगा लिये अब इसको इस बार लगा के चेक कर लेते हैं देखिए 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 अब आपको यहां यहां पर सो करके देखाते हैं झाल देखिए बेड़ गजा यहां यहां पर देखिए यह इस यहां पर आपको यह आपको यह बीब मिल जायेगा इस धтов कि मैं फिर से इस को चेक कर वा देता हूं देखेगा, यह हमारी बीबैट, देखेगा, यह हमारी बीबैट, यह हमारा बीबैट, और यह हमारा बीटम, तो चलिए इसको इब आप प्रॉपर तरीके से आउन करते हैं, और देखते हैं कि यह प्रॉपर तरीके से आउन हो रहा है क्या, यह देखेगा, तो हमारा सेट प्रॉपर तरीके से आउन हो चुका है, जैसे कि आपने देखा कि यह डैट सेट था, और ना इसमें इवन सी का फॉल्ड था, ना इसमें शॉटिंग थी, ना हाप शॉटिंग थी, फिर भी यह डैट था, तो क्या वज़े हो सकती है, क्या नहीं हो सकती है, सारी चीज मैंने आपको यहां पर बताई, और इस बार मैंने आपको कोसिस किया, कि इस बार आपको मैंने यहां पर डैग्राम के साथ में सारी चीज आपको यहां पर बताई, देखे, यह हमारा फॉन कंप्लीट डियूरू लिए अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो चनल को सब्सक्राइब जरू करना लाइक जरू करना और अगर आपको और सीखना है और अच्छे लेबल पर सीखना है क्योंकि दूस्तों एसे तलिगौम का इत्यास रहा है कि यहां से जाने पर बहुत से बच्चों ने अपने अनिचर दिया जारा होगा आप कॉलकित अपॉल कर सकते हैं और अफेर लॉगडाउन हमारे जो बैचे को मिलेंगे तो आपको չत मिल जाएगी और आप कॉल कर सकते हैं 12 और 5जी को बीच में ही कॉल मुझ बढ़ करना है थैन्क вы Bardzo किया यह रबली मँच पासॉत imposeफ करना बने का यहां पर क्योंकि सब्सक्राइब करने का नजरिया क्या हुआ है बिल्कुल चेंज हुआ आपका नाम क्या है कांसा है मनुच दिल्ली से इतना वड़ा सहर साउद नौध डिल्ली इतना वड़ा आप छोड़े से जवलपुर में क्यूँ सब्सक्राइब करने करता है इसके माले में यहां पर पढ़ाया जाता है विल्कुल और प्रेस्टिकल करवाए जाता है क्या वात है तो यह जब हम जाएंगे तो पीची बीसे बात करने लगेंगे जब हमारे आतमे मंल्टी मीटर होगा न तुम पहंचान जाएंगे कहां से क्या फॉल्ट है जबकि नौ डिगरी टेंपरेचर चला है जब इतने कम डिगरी में लोग कमल में बुझ जाते जब आम लोगों को उटके सर अभी सर्कीत बना के जना बड़ता है बिना वजर के यह है यह है यही इंस्टिट करिभी थैंक युवरी माच्च घ्च्राइनबर च्टो प्सक." झाल, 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 झाल